हर माता-पिता ये चाहते हैं कि वो अपने बच्चों को पॉष्टिक से पॉष्टिक खाना खिलाए ताकि बच्चों को सही पोशन मिल सके. लेकिन आजकल के बच्चे खाने से ही जी चुराते हैं. खास तोर पर अगर उनके सामने खाने में दाल, चावल, रोटी रख दी जाए तब तो वो मुव बनाने लगते हैं. आज के समय में बच्चों को खाना खिलाना किसी टास्क से काम नहीं है. अगर आपका बच्चा भी दाल, चावल को देखकर मूव बनाता है तो हम आपको कुछ ऐसे हेल्दी विकल्प बताने जा रहे हैं, जिसे आप अपने बच्चों के सामने परोश सकते हैं. ये सभी दक्षन भारत के ऐसे पकवान हैं जो खाने में बहुत स्वादिष्ट होते हैं और ये काफी हेल्दी भी होते हैं. ऐसे में गर्मी के मौसम में भी आप अपने बच्चों को ये साउथ इंडियन डिश परोश सकते हैं. ये इतने स्वादिष्ट होती हैं कि बच्चे पूरी प्लेट चट कर जाएंगे. डोसा शायद ही कोई ऐसा बच्चा होगा जिसे डोसा खाने में पसंद ना हो. आप चाहें तो डोसा बनाकर इसे चटनी के साथ परोश सकते हैं. इसमें किसी प्रकार के मसाले नहीं होते. ऐसे में ये शरीर को नुक्सान नहीं पहुँचाता है. अपने बच्चे को आप इडली सामभर भी बनाकर खिला सकते हैं. बहुत से बच्चे सामभर खाना पसंद नहीं करते हैं. ऐसे में आप उन्हें इडली फ्राइ करके भी परोज सकते हैं फ्राइड इडली तो बच्चे खा ही लेते हैं अप्पे ये देखने में काफी क्यूट होते हैं इसलिए बच्चे इसे काफी चाव से खाते हैं अप्पे सूजी से बनते हैं आप इंस्टेंट अप्पे बनाकर भी अपने बच्चे को परोश सकती हैं। बच्चे इसे टोमेटो कैचप के साथ खाना भी पसंद करते हैं। पोंगल ये दाल चावल से बनने वाला बेहद ही खास पकवान है। दक्षिन भारत में लोग इसे काफी चाव से खाते हैं। ऐसे में आप भी चाहें तो पोंगल बनाकर अपने बच्चे को खिला सकते हैं। उत्तपम ये चीले की तरह से बनता है लेकिन इसका स्वाद बच्चों को पसंद आता है। नारियल की चटनी के साथ अपने बच्चे को उत्तपम बनाकर परोसे।